हाँ, सुबह सुबह बहुत ज़्यादा लेट हो रहा है और अर्जुन को tiffin भी बनाना है, सुबह सुबह ब्रेकफास्ट भी बनाना है, अभिजीत को भी ऑफिस जाना है और अर्जुन को भी tiffin बॉक्स रेडी करना है। सो चलिए फटाफट से मैं बना रही हूँ ये पड्डू और पड्डू में मैंने ढेर सारा सब वेजिटेबल्स डाला है और पड्डू का बैटर अगर आपके पास है घर में तो ये सबसे ईजी प्रोसेस है, मीन्स ब्रेकफास्ट के लिए बनाना, मेहनत भी कम है। और आप ये प्रिपरेशन रात को ही कर सकते हैं, सुबह में फटाफट से चढ़ा के, और आप दूसरा काम भी कर सकते हैं। इसमें ये आराम से अपने आप ही कुक होता रहता है। सो ये अर्जुन को बहुत ही ज़्यादा पसंद है और आप चाहे तो इसको चटनी के साथ खा सकते हैं, चाहे तो टमाटो सॉस के साथ खा सकते हैं। अर्जुन को ज़रूरी नहीं है, वो कभी-कभी ऐसे भी खा लेता है उस, और उसको पसंद आता है। सो मेरा हर माँ का ये होता है कि अगर बच्चे सब्ज़ी नहीं खा रहे हैं तो उसको किसी और फॉर्म में, किसी और तरीके से छुपा के इसके बच्चों को खिलाना। मेन मकसद तो यही होता है कि बच्चे खा लें। सो इसके बाद मैं बना रही हूँ कैरेट का पराठा। सो इसके लिए मैं कद्दूकस कर रही हूँ कैरेट का, और कैरेट अब सीज़न आने ही वाला है, अभी तक तो मार्केट में मैंने नहीं देखा है। सो ये अभी ऑरेंज कैरेट ही आ रहा है। सो इसको मैं कद्दूकस कर ले रही हूँ। इसको आ, मैं स्टफ़ करके बना रही हूँ, आप चाहे तो आटे में गूंद के भी बना सकते हैं। मैं वो वाला रेसिपी भी आपके साथ बहुत जल्दी शेयर करूँगी, वो भी काफ़ी अच्छा होता है, कलरफुल होता है, तो बच्चों को अट्रैक्ट करता है वो सब चीज़, तो बच्चे खाते भी हैं। और ये आपसे बात करते करते मेरा कद्दूकस कैरेट करने का हो गया है, ऑलमोस्ट डन हो गया है। और अगर ये सीजनल होता है ना तो वो थोड़ा सा सॉफ्ट होता है और ये ऑरेंज वाला थोड़ा कड़क होता है। सो कोई नहीं, हम फटाफट से कर लेते हैं। ये प्रिपरेशन भी आप रात को कर सकते हैं, बट मैंने सुबह सुबह ही किया था। और इसमें मैं क्या-क्या डालने वाली हूँ अर्जुन को, जैसे मैंने पहले भी आपके साथ शेयर किया है, उसको थोड़ा सा चटपटा सा चीज़ ही अच्छा पसंद आता है। ये पनीर का एक छोटा सा स्लाइस था जिसको मैंने इसमें कद्दूकस कर लिया है। पनीर ऑप्शनल है, आप डाल भी सकते हैं, नहीं भी डाल सकते हैं। और अगर पनीर नहीं है तो आप दूध को, दूध को फाड़ के उसका जो छेना निकलता है वो डाल सकते हैं। मीन्स कि आप ऐड कर भी सकते हैं, नहीं भी कर सकते हैं। नहीं भी करोगे तो भी अच्छा ही लगता है। आप उसमें बॉयल पोटैटो डाल सकते हैं, आप उसमें शकरकंदी डाल सकते हैं बॉयल, तो वो सब कुछ वो काफ़ी हेल्दी है बच्चों के लिए। सो इसके बाद मैं ये चीज़ जो है इसका जो उसको रैप किया हुआ है वो निकाल रही हूँ और वो काफ़ी चिपक गया है, उसको निकालना काफ़ी डिफ़िकल्ट हो रहा है सुबह सुबह। सो चलिए इसको निकालते हैं कि जल्दी जल्दी से ही निकल जाए बस और tiffin जल्दी जल्दी से पैक हो जाए।
और ये चलिए हम लोग कर लेते हैं इसको भी कद्दूकस फटाफट से। चीज़ रहने से ना बच्चों को तो वैसे चीज़ पसंद ही आते हैं सब बच्चों को, प्लस की चीज़ हेल्दी भी है, आ, बच्चों के लिए अच्छा है, मीन्स कि सो गुड फैट है फॉर किड्स, फॉर हम लोग के लिए भी अच्छा है अगर लिमिट में खाए तो। सो ये आपसे बात करते करते मेरा ये भी काम हो गया, जो नीचे गिर गया था चीज़ मैं वापस इसमें डाल रही हूँ फटाफट से। मुझे सब कुछ अरेंज करना भी पड़ता है धीरे धीरे से, सुबह सब कुछ बिखरा रहता है। Then इसमें मैं थोड़ा सा सॉल्ट ऐड कर रही हूँ और इसमें ये आ, पी, पिज़्ज़ा में जो डालते हैं, देखो मैं नाम ही भूल गई अभी क्या बोलते हैं इसको, ये मैंने ऐड किया इससे और थोड़ा सा चटपटा सा बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आता है। सो ये मैंने ऐड किया। Then इसमें मैं थोड़ा सा चाट मसाला ऐड कर रही हूँ, नहीं ये आमचूर पाउडर है, आप चाहें तो चाट मसाला ऐड कर सकते हैं, वो ख़त्म हो गया था तो मैंने ये डाल दिया। Then इसके बाद बिल्कुल थोड़ा सा गरम मसाला, बिल्कुल थोड़ा सा, और इन सबको हम अच्छे से कर लेंगे मिक्स। और इधर साथ साथ में मैं देख रही हूँ कि पड्डू हमारा हुआ है कि नहीं, तो ये एक साइड से कुक हो गया है, इसको मैं जल्दी जल्दी से आ, दूसरे साइड पलट रही हूँ। और देखिए आपको मेरी घड़ी में टाइम ही दिख रहा होगा, सवा सात हो गया, मीन्स सेवन, सात बजकर थर्टीन मिनट्स फोर्टीन मिनट्स हो गया। सो वो मेरा पड्डू ऑलमोस्ट हो गया था। उसके नेक्स्ट गैस पे मैंने एग बॉईल करने को चढ़ाया था अभिजीत के लिए कि सुबह बॉइल्ड एग खा के जाए। और ये रोटी जो स्टफ़ रोटी बनाना है उसकी तैयारी चल रही है। जो मैंने बनाया था ये सारा स्टफ़ मैं इसमें एक ही रोटी में ऐड कर दूँगी और इसको अच्छे से हम कवर करेंगे और इसको ऐसे ऐसे राउंड राउंड करके थोड़ा दबा के जो हमारा परथन है उसमें हम आटे में ऐसे ऐसे मिक्स कर लेंगे। Then इसको हम बेल लेते हैं। ये बहुत पतला नहीं बिलेगा, पतला बेलने पे ये बहुत ही ज़्यादा बड़ा बन जाएगा। तो चलिए हम इसको सेक भी लेते हैं फटाफट से। ये एक साइड हो गया है, घर का बनाया हुआ घी है जो मैं इसमें डाल रही हूँ। ये एक साइड से होने के बाद दूसरे साइड भी मैंने घी ऐड कर दिया है। और चूँकि ये बच्चों का है तो दिल खोल के हम इसमें घी ऐड कर सकते हैं। बच्चों के लिए तो घी अच्छा ही होता है, बहुत ज़्यादा ही अच्छा होता है। ये ऑलमोस्ट हो गया है डन, तो अभी हम इसको निकाल लेते हैं। साथ साथ में मैंने अभिजीत के लिए रोटियां बनाई हैं तो उसको भी मैं सेक लेती हूँ।
ये तीसरी रोटी भी मैंने बेल ली है और जो आटा का वो था बॉक्स उसको मैं फटाफट से रख देती हूँ क्योंकि काम भी समेटना है। ये मैंने स्मॉल आटा निकाला है, जो पीछे की रोटी होती है वो हमारे यहाँ निकालते हैं। आप क्या निकालते हैं क्या? तो मुझे बताइए कि ये निकालते हैं कि नहीं। ये पीछे की रोटी होती है जो छोटी सी बनती है, या तो रोटी रखो या गोल करके, हमारे यहाँ तो गोली करके रख देते हैं। सो ये रोटी भी ऑलमोस्ट हो गई है और अभी हम उसमें फटाफट से लगा देते हैं घी। अर्जुन बार बार मेरे पास आ रहा है, कभी उसको ये चाहिए कभी उसको वो चाहिए। आजकल थोड़ा सा बदमाशी कर रहा है वो, सुबह उठ के काफ़ी परेशान करता है। पता नहीं आपके बच्चे करते हैं कि नहीं, बट कभी-कभी मूड उसका थोड़ा ऐसे रहता है तो परेशान कर ही लेता है। सो ये मैंने घी लगा दिया है अभिजीत की रोटी में, रोटी भी हो गया है डन। इसको फटाफट से निकालते हैं और दूसरी तीसरी रोटी भी हम फटाक से सेक लेते हैं। यहाँ पे मैं अर्जुन को बोल रही हूँ कि बेटा जल्दी जल्दी कर लो, नहीं तो बस छूट जाएगी। बस छूटना बहुत बड़ी आफत वाली बात है। मीन्स की बस छूट जाए तो कौन जाए फिर छोड़ने के लिए, बहुत दूर है स्कूल इसका। और यही बात करते करते मेरी दूसरी रोटी भी ऑलमोस्ट हो गई है डन। जो बहुत हड़बड़ी होती है ना तो पता ही नहीं चलता हाथ जल रहा है कि क्या हो रहा है, मतलब कि बस फटाफट से काम निपटाने वाली बात होती है। और अदरवाइज़ आप अगर सुकून से बैठ के बना रहे हैं ना तो इतना भी रोटी नहीं छुआ जाएगा, हाथ जलने लगता है। सो इससे इसके बाद मैंने अर्जुन का जो tiffin है वो पैक करने के लिए लगा दिया है और स्टफ पराठा है तो काफ़ी मोटा हो जाता है। सो मैं इसको फोर पार्ट में इसको कट कर लेती हूँ। और ये इतना गर्म था कि मेरा हाथ ही जल रहा था, बट वो सोचने का भी टाइम नहीं था कि हाथ जल रहा है, बस फटाफट से उसको पैक करना था। ऐसे कट करके देने से ना उसको भी आराम रहता है खाने के लिए, उठा उठा के खा लेता है वो। और ये मैंने पड्डू भी डाल दिया है स्मॉल ब्रेक के लिए। Then अभी मैं इसमें एक टोमेटो का सैशे जो होता है टोमेटो सॉस का, वो इसमें ऐड कर रही हूँ। और ये आ, केक था जो आया था, तो अर्जुन ने बोला था मीठे में मम्मा मुझे वही डाल दो, तो मैंने वो डाल दिया।
If you like my video please like and subscribe करना ना भूलें।
और ये हमारा tiffin हो गया है pack.
So thank you so much, bye bye.